Constipation, कब्ज या पेट का साफ ना होना, it is a most common gastrointestinal problem. It is not a disease, it is a symptom. Hard stool, incomplete evacuation, finger evacuation, motion करते वक्त स्ट्रेन देना, हफ्ते में तीन बार या तीन से कम बार मोशन होना, ये Constipation को दर्शाता है। नमस्कार, मैं doctor Rananjay Pratap Singh, Vaidic hospital, Juhi Gaushala, Kanpur. जैसा कि मैंने आपको लक्षणों के विषय में बताया कि अगर आपको हार्ड stool हो रहा है, आपका पेट पूरी तरीके से आपको लगता है कि साफ नहीं होता है, फिंगर इवैक्यूएशन की करने की आवश्यकता पड़ रही है, मोशन करते वक्त आपको स्ट्रेन देना पड़ रहा है, या हफ्ते में तीन बार या तीन से कम आपको मोशन हो रहा है, तो आप Constipation की कैटेगरी में आते हैं। अब हम जानते हैं कि क्या है इनके कारण। आजकल का सबसे जो मुख्य कारण है वो है लाइफ स्टाइल चेंजेस, मतलब low physical activity, sedentary life style. इसके अतिरिक्त low fibre diet intake and low liquid intake, it is the most common cause of constipation. इसके अतिरिक्त अगर हम disease की बात करें तो आजकल जो लाइफ स्टाइल डिसऑर्डर को दर्शाती है टाइप टू डायबिटिक मिलीटस, इसके अतिरिक्त हाइपोथायरॉयडिज्म, पार्किंसोनिज्म या कि बड़ी आंत में किसी प्रकार का सकरापन या किसी प्रकार की ग्रोथ भी आपको Constipation में खड़ा कर सकती है। इसके अतिरिक्त अगर आप ओटीसी मेडिसिन लाइक कैल्शियम या आयरन की गोलियां लेते हैं तो भी आपको Constipation हो सकता है। आपको इन लक्षणों के साथ अगर एसोसिएटेड सिम्टम्स भी आते हैं, जैसे कि पेट में दर्द होना, फ्लैटस का पास ना होना, पेट का फूलना, रिकरेंट वॉमिटिंग, जो stool होता है उसमें ब्लड का आना, ब्रेथलेसनेस होना, टेकिकार्डिया होना, फीवर आना, तो आपको आपके नज़दीकी डॉक्टर से मिलने की तुरंत आवश्यकता है। अब हम जानते हैं कि Constipation के लिए हमें क्या-क्या इन्वेस्टिगेशन कराने की आवश्यकता है। जनरली जो 90% केसेस होते हैं उनमें जो ये Constipation होता है ये आपके लाइफ स्टाइल चेंजेस को ही दिखाता है, तो इसमें हम लोग को बहुत ज़्यादा कोई इन्वेस्टिगेशन कराने की आवश्यकता नहीं होती। लेकिन अगर किसी बीमारी के कारण आपको Constipation हो रहा है तो उस कंडीशन में हम लोग x ray abdomen, ultrasound, CT scan या कोलोनोस्कोपी भी करा सकते हैं। कोलोनोस्कोपी के अंतर्गत हम ये देखते हैं कि हमारी पूरी बड़ी आंत में कोई आपको ग्रोथ तो नहीं आ रही, किसी प्रकार का सकरापन तो नहीं आ रहा है, या किसी प्रकार की रास्ते में रुकावट तो नहीं आ रही है। अल्ट्रासाउंड में इसमें देख सकते हैं कि किसी प्रकार आपकी आंतों की चाल में रुकावट तो नहीं आ गई है। इसके माध्यम से हम ये पता कर सकते हैं कि क्या आपको Constipation है या है तो वो किस कारणवश है।
अब हम ये देखेंगे कि Constipation से छुटकारा पाने के लिए आपको क्या-क्या चेंजेस करने चाहिए। जैसे कि मैंने कॉजेज में बताया कि इसका मुख्य कॉज और मोस्ट कॉमन कॉज है कि life style, sedentary life style, low physical activity. तो आपको इसमें फिजिकल एक्टिविटी को बढ़ाना पड़ेगा। आ, हमारे देश में वैसे भी आजकल प्राणायाम को बहुत ही महत्व दिया जाने लगा है, तो इसमें मुख्यतः मंडूकासन और कपालभाति के प्रयोग से आप Constipation को दूर कर सकते हैं। इसके बाद मैंने बताया था कि लो लिक्विड इंटेक के कारण Constipation होता है, तो हमें पानी की मात्रा अपने शरीर में बढ़ानी चाहिए, लिक्विड इंटेक को अपने शरीर में बढ़ाना चाहिए। इसके अतिरिक्त डाइट में काफ़ी चेंजेस करके हम अपने Constipation को दूर कर सकते हैं। जैसे कि मैंने पहले बताया था कि लो फाइबर डाइट, इसके कारण Constipation सबसे ज़्यादा होता है, तो हमें डाइट में फाइबर की मात्रा को बढ़ाना पड़ेगा। अगर हम लोग सुबह ब्रेड का सेवन करते हैं तो ब्रेड में होल व्हीट ग्रेन में, होल मल्टीग्रेन ब्रेड या व्हीट ब्रेड को रिप्लेस करना चाहिए। इसके अतिरिक्त अगर हम फ्रूट्स में देखें तो सेब है, नाशपाती, प्लम, बनाना और पपीता, कीवी, ये सब फ्रूट्स में फाइबर की मात्रा अत्यधिक पाई जाती है। सेब या नाशपाती को, इन फलों को हमेशा छिलके सहित ही खाना चाहिए, तभी इनमें सही से फाइबर की मात्रा हम लोग को प्राप्त होगी। इसके अतिरिक्त बीन्स, बीन्स में जैसे सोयाबीन, राजमा, पीस, मटर, ब्रोकली, शकरकंद, इन सब में फाइबर की मात्रा बहुत अत्यधिक होती है। इसके अतिरिक्त अगर हम देखें नट्स एंड सीड्स में, तो नट्स में आलमंड्स यानी बादाम, वॉलनट, अखरोट, और सीड्स की बात करें तो फ्लैक्स सीड यानी अलसी के जो बीजे होते हैं, पंपकिन सीड, तिल, इन सबको आपको सलाद में डाल के खाना चाहिए। इनको एज इट इज खाना चाहिए, इनका कोई तेल बनाकर या इस प्रकार अगर आप सेवन करेंगे तो फाइबर की मात्रा प्राप्त नहीं होगी। इसके अतिरिक्त berries like raspberries, blueberries, blackberries, strawberries भी आपको Constipation से दूर करने में सहायक होती है। इसके अतिरिक्त अगर हम लोग ड्राइड फ्रूट की बात करें तो उसमें सबसे अत्यधिक मात्रा जो फाइबर की होती है वो प्रून्स में होती है। प्रून्स के अलावा हम लोग एप्रिकॉट, फिक्स यानी अंजीर का सेवन भी कर सकते हैं, रेजिन्स यानी किशमिश जैसी चीज़ों का सेवन भी कर सकते हैं। इसके माध्यम से आपको जो अपने Constipation है उससे दूर करने में सहायता प्राप्त होगी। इस प्रकार हम अपने दैनिक जीवन में कुछ चीज़ों का परहेज कर, कुछ चीज़ों को डाइट में ऐड कर, लाइफ स्टाइल को चेंज करके हम Constipation से निजात पा सकते हैं। अगर आपको इस वीडियो के माध्यम से अपनी इस बीमारी को पहचानने या इसमें से निजात पाने में सहायता मिली हो, किसी भी प्रकार की सहायता मिली हो, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। Thank you.